हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में। मैगी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, चलिए आज डिफरेंट तरीके से मैगी बनाते हैं। इसके लिए मैंने दो गाजर, एक कैप्सिकम और एक प्याज ले लिया है। गाजर को हम इस तरह से बहुत ही पतला पतला काट लेंगे, इस तरह से। उसके बाद कैप्सिकम, प्याज और टमाटर को भी बहुत बारीक हम काट लेंगे। उस यहाँ मैंने तीन पैकेट मैगी के लिए हैं। उसके बाद एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम वेजिटेबल ऑयल डालेंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाए तब हम कटे हुए प्याज को इसमें डालेंगे। दोस्तों, प्याज को हमें बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना है, सुनहरा ना हो जाए। प्याज हमारे लगभग हो गए हैं। अब हम इसमें कटे हुए गाजर को भी डाल देंगे और एक से दो मिनट तक इसको हम चलाएंगे। गाजर हमारे फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें कटे हुए कैप्सिकम को भी मिला देंगे और फिर से इसको एक से दो मिनट तक हम इसको चलाएंगे। ध्यान रहे दोस्तों, गाजर और कैप्सिकम को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, थोड़ी क्रंची ही ये अच्छी लगती है खाने में। इसके बाद कटे हुए टमाटर को भी मिला देंगे और फिर से हम इसको चलाएंगे जब तक कि हमारा टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। ये मिश्रण लगभग हो चुकी है, अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें मैगी के जो पैकेट हमने रखे थे उसको हम टुकड़ों में बांटकर इसको हम डाल देंगे और मैगी का मसाला भी हम डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डेढ़ कप के लगभग हम गर्म पानी मिलाएंगे ताकि ये जो मैगी के जो टुकड़े हैं उसमें अच्छी तरह से डूब जाए और इसको पाँच से सात मिनट तक इसको हम इस तरह से बॉईल करेंगे। देखिए हमारा जो मैगी है सारा जो इसका पानी है वो एब्जॉर्ब हो चुका है और मैगी भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसको एक दूसरे कंटेनर में ट्रांसफ़र करेंगे और ऊपर से इस तरह से चीज़ स्प्रेड कर देंगे। देखिए उसके बाद तीन से पाँच मिनट तक के लिए इसको हम माइक्रोवेव में रख के इसको मेल्ट करेंगे, गरम करेंगे। देखिए हमारी चीज़ बिल्कुल मेल्ट हो गई है। इस तरह से अगर मैगी बनाइएगा तो ये खाने में बच्चों को बहुत ही अच्छी लगती है। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्लीज़ आप ज़रूर कमेंट करके बताइए कि इस।